Hello friends and welcome you all to Shri Balaji computers. Friends, आज की हमारी वीडियो का टॉपिक है कि कैसे आप अपने aadhar card का जो डेटा है उसको आप सिक्योर कर सकते हैं ताकि उसका कोई भी मिसयूज ना हो। आपको शायद ये पता नहीं होगा कि हमारी गवर्नमेंट ऑफ india ने एक नया फीचर लॉन्च किया है जिससे आप अपने aadhar card को लॉक कर सकते हैं। तो आज हम जानेंगे उस चीज के बारे में कि किस तरह से अपने aadhar card को लॉक किया जा सकता है ताकि उसके डेटा का कभी भी कुछ भी मिसयूज ना हो। इससे पहले अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक जरूर कीजिए ताकि आपको हमारी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो चलिए देखते हैं किस तरह से आप अपने aadhar card को लॉक या अनलॉक कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आप aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएंगे, uidai.gov.in, ये हमारी aadhar card की ऑफिशियल वेबसाइट है। यहां पर आप जाएंगे और माई आधार पर क्लिक करेंगे। माई आधार पर क्लिक करने के बाद आप देखेंगे कि आगे एक पॉपअप पेज जो है वो ओपन हो जाता है। पर यहां पर हम आधार सर्विसेज के अंडर देखेंगे, यहां पर हमको बहुत सी सर्विसेज दी गई हैं। Verify an Aadhaar number, verify email and mobile number, retrieve lost और forgotten EID, UID, virtual ID generator वगैरह बहुत सी यहाँ पर सर्विसेज दी गई हैं। और यहाँ पर हमको एक सर्विस दी गई है Aadhaar lock and unlock service. इसी सर्विस का यूज करके हम अपने aadhar card को लॉक कर सकते हैं ताकि उसमें जो हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन है उसका कहीं भी कोई भी मिसयूज ना कर पाए। इससे पहले आपको दो चीजें ध्यान में रखनी होगी। एक तो आपका कोई भी एक मोबाइल नंबर आपके aadhar card के साथ लिंक होना चाहिए, तब आप इस सर्विस का आप उपयोग कर सकते हैं। और दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज आपको ध्यान में रखनी है वो है वर्चुअल आईडी। आपके पास आपके aadhar card की वर्चुअल आईडी होनी चाहिए। अगर आपके पास आपके aadhar card की वर्चुअल आईडी नहीं है तो आप क्या करेंगे, वर्चुअल आईडी पर क्लिक करेंगे। वर्चुअल आईडी पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर अपना aadhar card नंबर फिल करेंगे। जैसे हमने यहां पर एक aadhar card नंबर फिल कर दिया वैसे ही, पर यहां पर आप ये जो कैप्चा कोड आपको यहां पर नजर आ रहा है इसको आप फिल करेंगे और सेंड OTP पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप अपना aadhar card नंबर यहां पर फिल करेंगे और सेंड OTP पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके aadhar card के साथ लिंक होगा उसके ऊपर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, वो आपको यहां पर फिल करना है और यहां से आपकी जो वर्चुअल आईडी है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेज दी जाएगी, जो कि एक 16 डिजिट की वर्चुअल आईडी होगी और उस आईडी को आपको सेव कर लेना है। तो ये एक बहुत ही सिंपल प्रोसेस है अपनी वर्चुअल आईडी क्रिएट करने का।
उसके बाद आपको क्या करना है, दोबारा से हम माई आधार पर क्लिक करेंगे। आधार सर्विसेज में हम यहाँ पर क्लिक करेंगे Aadhaar lock and unlock service. यहाँ पर भी आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पर आप देखेंगे कि लॉक UID unique identification यहाँ पर लॉक के पहले टिक हुआ है। अगर आपने अनलॉक करना है तो अनलॉक पे जाएंगे और लॉक करना है तो लॉक पे जाएंगे। लॉक पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आप अपना aadhar card का जो नंबर है वो आप यहाँ पर फिल करेंगे। यहाँ पर आप अपना फुल नेम फिल करेंगे और यहाँ पर आप अपने एरिया का पिन कोड फिल करेंगे। और इन सबको फिल करने के बाद आप यहाँ पर ये जो कैप्चा कोड है इसको फिल करेंगे और सेंड OTP पर क्लिक करेंगे। अगेन जैसे ही आप सेंड OTP पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल के ऊपर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा। वो वन टाइम पासवर्ड आप जैसे ही दोबारा यहाँ पर लिखकर आप सबमिट पर क्लिक करेंगे तो आपका जो aadhar card है वो लॉक हो जाएगा और कोई भी आपके aadhar card के डेटा का मिसयूज नहीं कर पाएगा। उसके बाद दोबारा से इसको अनलॉक करने के लिए आपको क्या करना है, अनलॉक UID पर क्लिक करेंगे। यहां पर आप अपना वर्चुअल आइडेंटिफिकेशन नंबर जो आपने पहले हमने जनरेट किया था वर्चुअल आईडी, वो वर्चुअल आईडी आप यहां पर राइट डाउन करेंगे और नीचे आप यहां पर कैप्चा कोड राइट डाउन करेंगे और सेंड OTP पर क्लिक करेंगे। दोबारा से आपके मोबाइल नंबर पर एक वन टाइम पासवर्ड आएगा, वो वन टाइम पासवर्ड आप यहाँ पर फिल करके सबमिट करेंगे तो आपका जो आधार नंबर है वो अनलॉक हो जाएगा। इस तरह से आप अपने आधार को लॉक और अनलॉक कर सकते हैं ताकि आपके aadhar card में जो भी डेटा है उसका कोई मिसयूज ना कर पाए। तो ये थी आज की हमारी इंफॉर्मेशन। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कीजिए हमारी वीडियो को और शेयर कीजिए ये इंफॉर्मेशन अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि आजकल बहुत ही ज्यादा फ्रॉड हो रहे हैं बैंक्स में और भी बहुत जगह पे फ्रॉड हो रहे हैं, तो अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन को सेव करना बहुत जरूरी है। इसके साथ ही सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल ऐसे ही और वीडियोस के लिए। मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में। Till then click on the video links and enjoy learning. Bye bye.